दो साल कोरोना की जद में आने के बाद हम बाहर निकले थे। इस दरमियान कई लोग हमारे बीच से जुदा हो गए, कई लोग आक्रांत हुए, ठीक हुए। हम लोग सभी लोग यह नहीं सोचे थे कि तीसरा वेव भी आएगा, लेकिन ओमिक्रोन के रूप में तीसरी लहर भी हमारे पास आ पहुंची। राज्य में संख्या तो बढ़ ही रहा है, लेकिन अपने गढ़वा जिले में भी लोग इस कोरोना के, यानी जिसका तीसरा नाम हुआ है ओमिक्रोन, उसके जद में लोग आने लगे हैं। जिला प्रशासन लगातार, पहले दौर की, की बात भी हमें याद है, दूसरा दौर में भी जब हम गुजर रहे थे कोरोना के से, तब भी जिला प्रशासन पूरी तरह प्रतिबद्ध था, प्रशासन प्रयास कर रहा था, लोगों को बचाने की जदोजहद में जुटा हुआ था, सारी जगह व्यवस्थाएं की गई थी, लोगों को जागरूक किया जा रहा था। इस तीसरी लहर जो आई है ओमिक्रोन के रूप में, इसमें भी प्रशासन काफ़ी जुटा हुआ है, लोगों को जागरूक कर रहा है, आप बाहर ना निकलें, ज़्यादा भीड़ भाड़ में ना जाएं। सरकार की तरफ से भी गाइडलाइन आ गया है, स्कूल सब बंद रहेंगे। साथ ही टीका को लेकर के, वैक्सीनेशन को लेकर भी अभी भी प्रशासन द्वारा जागरूक किया जा रहा है। कई जगह ऐसा आ रहा है सामने कि प्रशासन के अधिकारी वहां पहुंच रहे हैं, तो लोग अभी भी इस हालात में भी, इस विषम हालात जो हमारे सामने आने जा रहा है, अभी भी लोग नहीं चेत रहे हैं, अभी भी लोग वैक्सीनेशन के प्रति जागरूक नहीं हो रहे हैं। अब आखिर आप आ, किस हालात आ, का इंतजार कर रहे हैं? आप तीसरी लहर हमारे पास पहुंच चुकी, अभी भी आपको चेतना होगा। पर जिला प्रशासन अपने लिए नहीं, खुद के लिए नहीं, हमारे और आपके लिए ही आपको जागरूक कर रहा है। प्रशासन के या तो प्रखंड का स्तर के अधिकारी हों या वरीय अधिकारी हों, कोई भी कार्यक्रम होता है, या तो निजी कार्यक्रम हो, सरकारी कार्यक्रम हो, किसी कार्यक्रम वो पहुँचे किसी के यहाँ, तो वो उस कार्यक्रम के बाबत बोलने के बाद वो एक बात जरूर निश्चित रूप से कहते हैं कि आप कोरोना के प्रति सचेत रहें, जो ओमिक्रोन के रूप में तीसरी लहर हमारे पास पहुंच रही है, इसे लेकर आपको सचेत होना जरूरी है। वैक्सीनेशन को लेकर के लगातार प्रशासन आपको जागरूक कर रहा है, आप वैक्सीनेशन को लेकर के आ, आगे बढ़ें। आप, आप खुद तो ले ही, अगर आप नहीं लिए हैं टीका तो आप टीका लें, साथ ही दूसरे को भी जागरूक करें। हम एक बार फिर कहेंगे कि प्रशासन के अधिकारी आपको सचेत कर रहे हैं, निश्चित रूप से सचेत होना यहाँ पर जरूरी है, क्योंकि इस तीसरी लहर के जद में भी हम न आ जाएं। हम बात अगर करें बंसीधर नगर अनुमंडल जो है गढ़वा जिले में ही, वहाँ के आ, एसडीओ जो हैं आलोक कुमार और एसडीपीओ जो हैं प्रमोद कुमार केसरी, दोनों के द्वारा जागरूक किया जा रहा है लोगों को। वह क्षेत्र में भी जा रहे हैं, अपने अनुमंडल मुख्यालय हो या सुदूर देहात हो, वो हर जगह गांव में जाकर लोगों को जागरूक कर रहे हैं। उनके द्वारा लोगों से किस तरह अपील की गई, क्या कहा गया, आइए आपको सुनाते हैं।
भारत सरकार की गाइडलाइन के अनुसार अभी भारत सरकार ने अलाउ कर दिया है पंद्रह से अट्ठारह साल के बच्चों को भी हमें वैक्सीनेशन देना है। तो इसमें हमारा प्रायोरिटी एरिया यही है कि जो जो अभी विद्यालय है प्लस टू वाले, हम लोग वहाँ जाके सारे विद्यालयों में, नगर उंटारी के अंदर जितने भी विद्यालय हैं, हमने वहाँ कैंप लगाया है और सारे लोगों को वैक्सीनेशन कराना सुनिश्चित कर रहे हैं। दूसरा ये है कि कुछ बच्चों में हेजिटेशन है, वो लोग नहीं लेना चाह रहे हैं, तो हम लोग भी उनको मोटिवेट कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं पर्सनली अभी एक विद्यालय घूम के आया और बच्चों को मोटिवेट किया, तो जिससे वो लोग वैक्सीनेशन लें, टीका लें। और दूसरा है, बच्चों के माध्यम से हम उनके पेरेंट्स को भी तक भी पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि क्या होता है, बहुत सारे अभी गढ़वा में ही seventy five to eighty percent लोगों ने वैक्सीनेशन लिया है, तो कहीं ना कहीं दस से पंद्रह परसेंट लोग छूटे हैं। तो बच्चों के माध्यम से हम उनके पेरेंट्स तक भी पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं, उनको बोल रहे हैं कि आप वैक्सीनेशन लीजिए, क्योंकि कोरोना की तीसरी लहर आ ही गई है और रिस्ट्रिक्शन भी बढ़ रहे हैं। तो अगर वैक्सीनेशन हमारा शत प्रतिशत होगा और बच्चों का भी होगा, तो कहीं ना कहीं हम कोरोना के इस महामारी से बच सकते हैं।
कैंप लगाया गया है।
नगर उंटारी में टोटल बारह से चौदह विद्यालय हैं, जहां हम हर विद्यालय में हमने कैंप लगाया है।
आज पुलिस अधीक्षक गढ़वा महोदय के द्वारा जूम ऐप के माध्यम से पूरे जिला के सभी थाना पुलिस निरीक्षक और अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी के साथ मीटिंग किया गया था, जिसमें कोरोना को लेके जो गाइडलाइन आई है उसका अनुपालन के लिए निर्देश दिया गया है, जिसमें कई प्रकार के निर्देश हैं, जैसे पार्क, स्विमिंग पूल, जिम, चिड़ियाघर, पर्यटन स्थल पंद्रह जनवरी तक बंद रहेंगे। इसी के साथ साथ स्कूल, कॉलेजेज, कोचिंग संस्थान, इन सभी के के लिए गाइडलाइन दिया गया है। साथ ही और आवश्यक गाइडलाइन जो भी सरकार के द्वारा जारी किया गया, इसका कैसे अनुपालन कराना है, इन संबंधित बातों का निर्देश पुलिस अधीक्षक गढ़वा महोदय के द्वारा दिया गया है, जिसका अनुपालन सभी थाना स्तर से कराया जाएगा। और सभी से अपील भी है कि कोरोना को देखते हुए जो तीसरी लहर के रूप में बहुत तेज़ी से फैल रही है, लोग कोरोना गाइडलाइन का पालन करें और अपने आप को सुरक्षित रखें।
अब इसमें दुकान, सभी दुकानों का निर्देश दिया गया है, जिसमें कुछ दुकानें हैं जैसे दवा दुकान, पेट्रोल पंप इत्यादि को छोड़कर नॉर्मल सभी सभी दुकानें आठ बजे तक ही खुली रहेंगी। आठ बजे के बाद सभी दुकानें बंद रहेंगी।
आपने दोनों की अपील को सुना, एसडीओ आलोक कुमार की और एसडीपीओ प्रमोद कुमार केसरी की। तो यह अपील हम एक बार फिर कहेंगे, अपने लिए नहीं कर रहे हैं, खुद के लिए नहीं कर रहे हैं, हमारे और आपके लिए कर रहे हैं। इसलिए ज़रूरी है उनके अपील को तवज्जो देने की, उनके अपील पर नज़र करने की, ध्यान देने की, ताकि हम इस ओमिक्रोन के रूप में जो तीसरी लहर हमारे पास पहुंच रही है, इसके जद में आने से हम आप बच सकें।